क्षेत्रीय परिषद की बैठक कल गृह मंत्री अमित शाह जी की अध्यक्षता में हुई। मुख्यमंत्री nitish kumar ने अपनी मांगों को भी रखा है, विशेष राज्य का दर्जा का मांग हो या हाई डैम बनाने का मांग हो। क्या लगता है सर कि जो बैठक रही है, क्या वो बैठक सकारात्मक, आपको उम्मीद है कि इस बैठक का कुछ न कुछ नतीजा निकल पाएगा, क्योंकि गृह मंत्री खुद मौजूद थे, मुख्यमंत्री जी खुद मौजूद थे?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी चूँकि बिहार में बैठक हो रही थी और हम लोगों का की ये जिम्मेदारी थी कि उस बैठक में गृह मंत्री जी का स्वागत किया जाए और हम लोग बहुत पॉजिटिव हैं। पॉजिटिव रह करके ही ये बैठक कराई गई, सेंट्रल गवर्नमेंट की बैठक थी और माननीय मुख्यमंत्री जी ने अपना सारा डिमांड रख दिया। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी ने ये तय कर लिया है कि बिहार को आगे नहीं बढ़ने देना है, बिहार का विकास नहीं करेंगे, बिहार के नौजवानों को रोजगार नहीं देंगे सेंट्रल गवर्नमेंट में, और नहीं बिहार के किसानों, गरीबों, पिछड़ों, अति पिछड़ों की आवाज़ वो सुनेंगे। वरना बहुत दिनों से हम लोग ये मांग कर रहे हैं कि बिहार को आप विशेष राज्य का दर्जा दीजिए, उनके कानों पर जूं तक नहीं रेंगती। माननीय गृह मंत्री जी या भारतीय जनता पार्टी के सभी लीडर्स आते हैं और तरह-तरह के भाषण करके चले जाते हैं। उनको बिल्कुल फिक्र नहीं है बिहार के विकास की और नहीं चिंता है। वो बिहार के साथ सौतेला सलूक कर रहे हैं और हम लोगों ने सारी बाधाएं, बाधाओं को दूर करके बिहार को आगे बढ़ाया है। और जो भी प्रोटोकॉल हो सकता है, पॉलिटिकल प्रोटोकॉल, गवर्नमेंट का प्रोटोकॉल हमारे सरकार और हमारे मुखिया ने दिया है। बिहार के लोगों ने अपनी खुली आंखों से देखा इसको कि किस तरह nitish kumar जी बिहार के लिए किसी के पास भी कोई पॉलिटिकल झगड़ा को भुला करके किसी के पास भी जा सकते हैं, झुक सकते हैं और बिहारियों की तरक्की के लिए कहीं किस कोई भी कदम बढ़ा सकते हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी बिहारियों का सुनने को तैयार नहीं है।
मुख्यमंत्री जी ने जो, जो आर्थिक जन, जनगणना हुआ या जो जातीय जनगणना हुआ, उसके बाद जो आरक्षण का दायरा बढ़ा, उसको लेकर भी उन्होंने अपनी बातों को रखा। लेकिन जब बाद में जब बैठक खत्म हुई और गृह मंत्री जी का जब प्रेस रिलीज आया, उसमें ये बातों का जिक्र हुआ कि नहीं, जो आंकड़े हैं, आंकड़ों में कहीं ना कहीं गड़बड़ी है, उस आंकड़ों को लेकर भी अमित शाह जी ने सवाल उठाया।
नहीं, किसी को भी ये राइट है कि किसी आंकड़े पे सवाल खड़ा करे, लेकिन एक गवर्नमेंट की सीट पे बैठा हुआ जिम्मेदार आदमी अगर एडिटोरियल करता है, संपादकीय लिखने की कोशिश करते तो ये गलत है। आपको मैकेनिज्म के साथ आना चाहिए, आपको ये कहना चाहिए कि मैं कराने जा रहा हूं जातिगत गणना और मैं साबित करूंगा कि ये गलत है। आप क्यों संपादकीय कर रहे हैं? आप, आपका काम ये नहीं है, आप मीडिया वाले नहीं हैं, आप संपादक नहीं हैं, आप होम मिनिस्टर हैं और आपको पूरे मैकेनिज्म के साथ ये बात कहनी चाहिए। देखिए, इनके दिल में है काला, ये न पिछड़े को आगे बढ़ना चाहते हैं, न अति पिछड़े को, न दलित को, न स्वर्ण को। ये सिर्फ चाहते हैं सत्ता को हथियाना और सत्ता हथियाने के लिए जो भी काम हो सकता है ये करते हैं। इसलिए बिहार की जनता, देश की जनता इनके इन वादों में, भुलाने वाली बातों में और इनके संपादकीय में फंसने वाली नहीं है।
एक बड़े, एक बड़ा सवाल है कि मुख्यमंत्री जी यात्रा की शुरुआत करने जा रहे हैं और वो बनारस से यात्रा की शुरुआत होगी। आपको लगता है कि बनारस पौराणिक जगह है और वहाँ से यात्रा की शुरुआत कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ खास है, इसीलिए बनारस को जगह चुना गया?
देखिए, बनारस कहिए, वाराणसी कहिए, काशी कहिए, ये वो जगह है जहाँ से अध्यात्म की रोशनी फैलती है और लोग उनको, उसको बहुत पवित्र निगाहों से देखते हैं उस जगह को। हमारे नेता nitish kumar जी सभी आस्थाओं का सम्मान करते हैं और काशी बनारस से कोई चीज़ शुरू हो तो उसके शुभ होने में कोई शक नहीं कर सकता। और nitish kumar जी जो भी कदम उठाते हैं सब शुभ शुभ उठाते हैं, इसलिए उत्तर प्रदेश के लोग भारी तादाद में स्वागत करेंगे वहाँ।
मुख्यमंत्री जी हर काम शुभ करते हैं, लेकिन आपके जो गठबंधन के जो नेता हैं sunil kumar singh, वो लगातार सोशल मीडिया पे पोस्ट कर रहे हैं, आप लोग जवाब नहीं दे पा रहे हैं, लगातार मुख्यमंत्री पे सवाल उठा रहे हैं, फोटो डाल के वो पोस्ट कर रहे हैं, लगातार मुख्यमंत्री के कार्यशैली को लेकर सवाल उठा रहे हैं।
ये कुछ बड़बेल, बड़बोले नेता होते हैं जिनकी जिंदगी में डिसिप्लिन के लिए कोई जगह नहीं होती। न तो वो पार्टी का डिसिप्लिन मानते हैं, न सरकार का डिसिप्लिन मानते हैं और न ही मानवताओं का डिसिप्लिन मानते हैं। तो ऐसे नेताओं को मेरे ख्याल से इग्नोर कर दिया जाए, नज़रअंदाज कर दिया जाए और ये समझ लिया जाए कि इनको बोलने दीजिए। आ, हाथी तो चलता ही है बाजार में, कुछ लोग भूखते हैं, भूखने दीजिए।
बिल्कुल, खालिद अनवर साहब हैं जो जेडीयू के वरिष्ठ नेता हैं, विधान पार्षद हैं, उन्होंने साफ तौर पे कहा कि जिस तरह से एक बार फिर नीति मुख्यमंत्री nitish kumar जी की यात्रा की शुरुआत बनारस से होने वाली है और इस यात्रा का बड़ा संदेश जाएगा। वहीं उन्होंने sunil kumar singh पे भी कहा कि sunil kumar singh जिस तरह के सोशल मीडिया पे पोस्ट कर रहे हैं, उनके पार्टी, उनके पोस्ट का पार्टी भी संज्ञान ले रही है, पार्टी भी ध्यान दे रही है, लेकिन उनके पोस्ट का कोई मतलब है नहीं। कैमरा सुनील के साथ अनिश कुमार, kashish news, पटना।